जब आपके पास में बिल्कुल भी टाइम नहीं हो और आपको दिखना हो सबसे सुंदर आपकी स्किन जब बहुत ज़्यादा बेजान रूखी सूखी हो जाए तो ये वाली होम रेमेडी आप एक बार ज़रूर ट्राई करना भाई 10 से 15 मिनट में ही आपके चेहरे पे हीरे जैसी चमक ना आए तो आप लोग बोलना। तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ 10 से 15 मिनट के बाद का रिज़ल्ट। वाओ! क्या स्किन एकदम हीरे जैसी निकली भाई, चेहरे पे इतनी गजब की चमक आती है। सारी बेजान जो स्किन होती है, डेड स्किन होती है, कालापन होता है, मिनटों में खत्म हो जाता है और चेहरा एकदम हीरे जैसा चमक।
हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप सब लोग मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे और एकदम ठीक होंगे। देखिए, आपने एक कहावत तो ज़रूर सुनी होगी कि काल करे सो आज कर, आज करे सो अब। क्योंकि भाई जो आज का काम हम कल पे छोड़ देते हैं ना कि कल करेंगे, और यकीन मानिए वो कल कभी भी नहीं आता। मेरे साथ तो अक्सर ऐसा होता रहता है। जिस दिन मेरे पास काम ज़्यादा हो जाते हैं, मैं बहुत ज़्यादा थक जाती हूँ, फिर मैं क्या सोचती हूँ, इस काम को ना मैं आज छोड़ देती हूँ, कल पक्का कर दूँगी। लेकिन वो सच मानिए कल तो आता ही नहीं, कल कुछ नए काम निकल के आ जाते हैं, तो उनको ही पूरा करने में हमारा पूरा दिन निकल जाता है और ये जो हमने आज का काम कल पे छोड़ा था ना, ये कभी भी कंप्लीट नहीं हो पाता। तो बस मैं इतना ही आपको समझाना चाह रही हूँ। कई बार आप लोगों के साथ में भी ऐसा ज़रूर होता होगा, जैसे कि मैं कोई वीडियो अपलोड करती हूँ हेयर पैक की या फिर स्किन केयर की, और आपको वो वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आई, आप उसे ट्राई भी करना चाहते हो, आप देखना भी चाहते हो कि इसका रिजल्ट कैसा आता है मेरे लिए, लेकिन क्या प्रॉब्लम होती है, आप ऐसा सोच के बैठ जाते हो कि यार इसे मैं ट्राई तो करना चाहती हूँ लेकिन आज नहीं, मैं इसे कल करूंगी, और जो कल आएगा ना उस समय पे मेरी नई वीडियो आ जाएगी, है ना। फिर आप सोचते हो यार कल वाली ट्राई करूं या फिर ये वाली मैं ट्राई करूं, या फिर घर के इतने सारे काम होते हैं कि इनको मैं पूरा करूं। कामों के साथ साथ आप थोड़ा सा टाइम अपने लिए भी निकाला करें, जिससे जो आपकी स्किन है हेल्दी बनी रहे। क्योंकि फिर क्या होता है ना, जब आप टाइम टू टाइम अपनी स्किन की केयर नहीं करते हो ना, तो इस पे आपको बहुत सारे प्रॉब्लम्स होती हैं जो देखने को मिल जाती हैं। आपको झाई आना शुरू हो जाएंगी, आपके चेहरे पे काले दाग धब्बे आना शुरू हो जाएंगे, आपकी जो स्किन है दिन पे दिन डेड होती चली जाएगी, आपकी जो स्किन है डल होती चली चली जाएगी और आपकी स्किन पे बहुत ज़्यादा टेनिंग हो जाएगी। फिर उसको हटाने में आप पूरी जान लगा देते हो, लेकिन इतनी जल्दी से वो नहीं जा पाती है।
चेहरे पे तुरंत निखार लाना है और आपको बनाना है ये वाला पैक। तो ये वाला पैक बनाने के लिए आपको सबसे पहले यहाँ पे ज़रूरत पड़ने वाली है कॉफ़ी पाउडर की। जी हाँ, जब भी आपको ऐसा लगे कि आपकी स्किन बहुत ज़्यादा बेजान, रूखी सूखी, डल होने लगी है, आपके चेहरे पे बिल्कुल भी निखार नहीं है और आपको कहीं पे जाना है, फटाफट से कॉफ़ी निकालना, क्योंकि जो कॉफ़ी पाउडर होता है ना, ये हमारे चेहरे पे तुरंत निखार लाने में हमारी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। साथ में जो हमारी स्किन पे डेड स्किन होती है उसे निकालने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। अब आपको क्या करना है, एक से दो चम्मच भर के आपको लेना है कॉफ़ी पाउडर। ये कॉफ़ी पाउडर आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हो। लेने के बाद आपको डालना है इसे एक बाउल के अंदर, जैसे कि मैंने डाल दिया। डालने के बाद अब देखिए आपको लेना है लेमन जूस। आप एक से दो चम्मच भर के लेमन जूस लेकर इसके अंदर डाल दीजिए। अगर आपके पास में लेमन जूस नहीं है या फिर आपकी स्किन को सूट नहीं करता है, कई बार ऐसा होता है कि ऐसी चीजें, मतलब हर चीज हमारी स्किन को सूट नहीं करती है, तो उसकी वजह से हमें दाने निकल जाते हैं, एलर्जी हो जाती है, स्किन पे खुजली होने लगती है। तो आप इसकी जगह एक टमाटर ले लें, पका हुआ टमाटर को लेकर उसे मिक्सी जार में डाल के अच्छे से पीस लें। पीसने के बाद जो उसका पल्प होता है, जो उसका जूस होता है, उसे लेकर आप एक से दो चम्मच भर के इसी के अंदर डाल दीजिए। लेकिन मैंने यहाँ पे डाला है लेमन जूस, क्योंकि मेरे स्किन को लेमन जूस भी सूट करता है और टमाटर का जो पेस्ट होता है ना, वो भी मेरी स्किन को बहुत ही अच्छे से सूट करता है।
अब आपको इसके अंदर डालना है एक चम्मच भर के दही। जी हाँ, अगर आपके घर का गाढ़ा दही है ना तो बहुत अच्छा है, नहीं है तो दही की जगह आप छाछ भी ले सकते हो या फिर दूध भी ले सकते हो। और आपकी स्किन हद से ज़्यादा ड्राई है तो दूध के साथ दूध की मलाई भी ले सकते हो। अब आपको क्या करना है, इन सारी चीज़ों को आपस में अच्छे से मिलाना है। तो देखिए, अगर आपको ऐसा लगता है कि कोई भी पैक लगाने के बाद, बहुत सारे लोगों की स्किन ऐसी होती है कि पैक लगाने के बाद उनकी जो स्किन होती है ना ड्राई होने लगती है और उनको लगता है कि पैक लगाने के बाद मेरी स्किन पे बहुत ज़्यादा खिंचाव सा आने लगा है और ऐसा लग रहा है कि पैक लगाने के बाद स्किन हद से ज़्यादा ड्राई होने लगी है। तो ऐसे में आप इसके अंदर कम से कम आधा चम्मच भर के कोई भी ऑयल डाल सकते हो जो आपकी स्किन को सूट करता हो। आप चाहो तो कोकोनट ऑयल ले लीजिए, वर्जिन कोकोनट ऑयल ले लीजिए या फिर आप आलमंड ऑयल ले लीजिए। आप चाहो तो कैस्टर ऑयल भी ले सकते हो, आप चाहो तो विटामिन ई ऑयल भी ले सकते हो, आलमंड ऑयल भी ले सकते हो। जो भी ऑयल आपकी स्किन को सूट करता है, जो भी आपके घर में अवेलेबल है, वो वाला लेकर आधा चम्मच या फिर एक चौथाई चम्मच लेकर इसके अंदर डाल दीजिए। डालने के बाद इस सारी चीजों को अच्छे से मिला लीजिए। अब आप देख सकते हो जो ये रेमेडी है ना बनके तैयार हो चुकी है। अब आपके चेहरे पे तुरंत निखार लेके आने वाली है। सिर्फ और सिर्फ आपको इसे 10 से 15 मिनट अपने चेहरे पे लगाना है और 10 से 15 मिनट में ही आपको लगेगा कि भाई अब आपको फेशियल कराने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, आपकी जो डेड स्किन है पूरी तरीके से निकल चुकी है। इसे लगाने का एक तरीका है, अगर आपने इसके अंदर दूध डाला है ना तो आपको क्या करना है, पहले दूध को लेना है और अपने पूरे चेहरे पे लगा के अच्छे से हल्के हल्के हाथों से मसाज करके और एक कॉटन की सहायता से आपको अपने पूरे चेहरे को कर देना है साफ। ये हमारा क्लींजर हो जाएगा और इससे ये होगा कि हमारी जो स्किन है ना उसके अंदर जितनी भी डस्ट, धूल, मिट्टी, गंदगी थी पूरी तरीके से वो निकल जाएगी। यानी कि पैक लगाने के बाद अब हमारे चेहरे चेहरे पर बहुत ही अच्छा निखार आने वाला है। तो ये वाला स्टेप आपको जरूर फॉलो करना है। अगर आपको ऐसा लगता है कि आपने दूध नहीं डाला है, आपने इसके अंदर डाली है दही, तो फिर आपको क्या करना है, आपको लेना है गुलाब जल और उससे अपने पूरे चेहरे को अच्छे से पहले मसाज कर लीजिए हल्के हल्के हाथों से, गुलाब जल से मतलब थोड़ा सा डाल के, और उसके बाद उसे अच्छे से साफ कर लीजिए। और ऐसा करने के बाद फिर आपको जो आपने पैक बना के रखा हुआ है इसे लेकर आपको अपने पूरे चेहरे पे अप्लाई करना है। ये वाला पैक आपको 10 से 15 मिनट के लिए लगाकर छोड़ देना है। जब आपको लगे कि इस पैक को लगाए हुए पूरे 10 से 15 मिनट हो चुके हैं, उसके बाद आपको अपने हाथों में या तो कोई भी ऑयल ले लेना है जो आपने इसके अंदर डाला है, ठीक है ना, जो आपकी स्किन को सूट करता हो। लेने के बाद अपने हाथों पे लगा लीजिए और हल्के-हल्के हाथों से आपको अपने पूरे चेहरे की मसाज करनी है। ये मसाज करने के बाद आप देखोगे कि पैक के साथ ही आपकी जो डेड स्किन है वो निकलेगी, आपके जो चेहरे का जो कालापन है वो खत्म होगा। उसके साथ में जो स्किन बहुत ज़्यादा डल हो गई थी, बहुत ज़्यादा बेजान रूखी सूखी हो गई थी, वो भी पूरी तरीके से क्लियर हो जाएगी। तो देखिए अब मैं इसे छोड़ देती हूँ पूरे 10 से 15 मिनट के बाद। अगर आप ऐसा नहीं करना चाहते, आपके पास में भाई मसाज करने का टाइम नहीं है, तो फिर आप क्या करें, आप अपने चेहरे को डायरेक्ट भी धो सकते हो। तो चलिए 10 से 15 मिनट के बाद मैं आपको दिखाती हूँ इसका रिजल्ट। वाओ! स्किन आपकी एकदम ऐसे निकलेगी भाई जैसे कि हीरा चमक रहा हो स्किन पे, इतना अच्छा ग्लो आने वाला है, इतना अच्छा निखार आने वाला है आपके चेहरे पे। जो कॉफ़ी पाउडर होता है ना, ये हमारे चेहरे पे तुरंत निखार लेके आता है। उसके साथ में जो चेहरे के काले दाग धब्बे होते हैं उन्हें खत्म करने में हमारी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ऑयली रहती है ना, तो आप कॉफ़ी पाउडर को गुलाब जल के साथ मिला के भी अपने चेहरे पे लगा सकते हो। इससे आपकी जो स्किन है इस पे एक्स्ट्रा ऑयल नहीं बनेगा और आपकी स्किन नॉर्मल रहेगी और बिल्कुल भी चिपचिपाहट आपको फीलिंग नहीं आएगी। तो ठीक है, तो देखिए यहाँ पे कॉटन की सहायता से मैंने अपने पूरे चेहरे को कर लिया है साफ। चेहरा साफ करने के बाद अब आपको अपने चेहरे को इसी तरीके से नहीं छोड़ना है, आपको लेना है हल्का गुनगुना पानी, उसकी सहायता से अपने पूरे चेहरे को कर लेना है अच्छे से क्लीन। चेहरा क्लीन करने के बाद अब देखिए जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, आपको लेनी है सनस्क्रीन, उसे अपने चेहरे पे लगा लीजिए अगर आपको बाहर जाना है तो। लेकिन फिलहाल जो मैं ये वाला वीडियो शूट कर रही हूँ ना, नाइट में कर रही हूँ, तो मुझे तो बाहर जाना नहीं है, मुझे सिर्फ सोना है। तो मैंने यहाँ पे क्या किया है क्या किया है, मैंने अपने हाथ में थोड़ा-सा लिया है वर्जिन कोकोनट ऑयल और इसी के अंदर मैं थोड़ा-सा ऐड कर लूँगी एलोवेरा। एलोवेरा क्योंकि मैं रात में लगाकर सोना बिल्कुल भी नहीं भूलती, इससे जो मेरी स्किन है ना काफ़ी ज़्यादा ग्लोइंग बनी रहती है और मेरे चेहरे पे कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होता है। तो यहाँ पे दोनों चीज़ों को मैंने अपने हाथों पे लिया, हथेलियों से थोड़ा-सा गर्म किया, उसके बाद इसे आपको लेकर अपने पूरे चेहरे पे इस तरीके से थपकी टाइप में देना है और अच्छे से इसे सेट कर लेना है। कम से कम आपको इसे 2 मिनट की मसाज तो करनी है, जिससे जो सारी चीज़ें हैं, जो आपने ऑयल लगाया है और जो आपने एलोवेरा लिया है, ये पूरी तरीके से आपकी स्किन के अंदर तक चली जाए और आपकी स्किन पे अच्छे से काम करे। इसके बाद आप सो जाइए, सुबह आप देखना आपके चेहरे पे बहुत ही गजब का निखार आएगा। अगर आपने ये दिन में किया है तो आप सनस्क्रीन लगाना बिल्कुल भी ना भूलें। तो आज की मेरी वीडियो आप सभी को कैसी लगी मुझे कमेंट्स करके जरूर बताना। इसे आप जरूर ट्राई करना, इसे आप हफ्ते में 3 दिन अपने चेहरे पे लगा सकते हो, बहुत ही गजब का निखार आता है। जितनी भी चेहरे की जो हफ्ते भर की गंदगी होती है, जो डेड स्किन होती है, पूरी तरीके से निकल जाती है, जो टेनिंग होती है वो भी पूरी तरीके से ख़त्म हो जाती है। तो इसे आप ट्राई करना और रिजल्ट आपको कैसा कैसा मिला मेरे साथ ज़रूर शेयर करना। कभी भी आपको कभी भी मतलब कभी भी आपको ऐसा लगे कि भाई आपको कहीं पे जाना है, टाइम आपके पास में बिल्कुल है नहीं, तो ये वाला फेशियल आपकी काफ़ी ज़्यादा हेल्प कर सकता है और आपके और आपके चेहरे पे तुरंत निकाल निखार लाने में आपकी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। तो आज मैं थोड़ा-सा ज़्यादा ही जल्दी-जल्दी बोल रही हूँ, तो उसके लिए मुझे माफ़ करना क्योंकि मुझे वीडियो अपलोड करके कहीं पे जाना है इसलिए। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट्स करके बताना, वीडियो को लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं कल नई वीडियो के साथ, नई ब्लॉग के साथ। Bye bye.